जय श्री राम। आज की इस वीडियो में जानेंगे कि मांगलिक दोष कुंडलियों में होने के बावजूद आप कई बार देखेंगे कि आ, उसका नेगेटिव इम्पैक्ट, उसका नकारात्मक प्रभाव दंपत्ति के ऊपर बिल्कुल नहीं पड़ता है या अथवा कहूँ ना के बराबर पड़ता है, और कई केसेस में वही मांगलिक दोष बहुत ज़्यादा प्रभावशाली हो जाता है। वैसे तो इसके कई कारण हैं, लेकिन उनमें से एक प्रमुख कारण नक्षत्र भी होता है। आज हम इस वीडियो में उसी के बारे में बात करेंगे, तो और विलंब नहीं करते, आरंभ करते हैं आज की यात्रा। आगे बढ़ने से पहले एक बार उस श्लोक पर ध्यान देते हैं जो मांगलिक दोष की गंभीरता को प्रकट करता है। ये श्लोक बृहद पराशर होरा शास्त्र में दिया हुआ है, जो अभी आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। लग्ने वे सुखे वापि सप्तमे वा अष्टमे कुजे शुभ दीर्घ योग ही नेच पतिम हंतिम न संशय। कहते हैं लग्न भाव में यानी लग्न में, व्यय भाव यानी ट्वेल्थ हाउस में, सुख भाव यानी फोर्थ हाउस में, सप्तम भाव में या अष्टम भाव में यदि कुज जिसे हम मंगल कहते हैं वो हो, शुभ दृग योग ही नेचा, उस पर शुभ दृष्टि का प्रभाव ना हो, कोई शुभ योग में वो ना हो, तो पतिम हंती न संशयम, पति की मृत्यु या पत्नी की मृत्यु होगी, इस पे बिल्कुल संशय नहीं करना चाहिए। अब ये श्लोक पढ़कर तो लगता है भैया बिना मांगलिक देखे शादी करना बड़ा खतरनाक चीज है, लेकिन उन्हीं ग्रंथों में बहुत सारे ऐसे एक्सेप्शंस बताए गए हैं कब कब ये रूल नहीं लगता। जैसे मैंने कहा वो तो बहुत सारी लंबी लिस्ट है, उसके बारे में हम कभी और भी बात कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे उन्हीं में से एक you know point की जो बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है, वो है नक्षत्र। देखिए बारह राशियां होती हैं, आप सब जानते हैं। उन्हीं बारह राशियों की तरह सत्ताईस नक्षत्र भी होते हैं। नवग्रह सत्ताईस नक्षत्रों में भी बैठते हैं। और इन नक्षत्रों की खासियत, वैसे तो हर नक्षत्र की खासियत दूसरे से बिल्कुल भिन्न होती है। कई बार गण नहीं मिलते हैं, कई बार योनि नहीं मिलती है, और चीजें हैं, मतलब हर एक नक्षत्र की अपनी अलग ही खूबी और कमियां हैं। पर फिर भी हमने इनको कुछ समूहों में बांटा है, हमने क्लासिफाई किया है इनको कुछ अलग-अलग ग्रुप्स में। कुछ योग, कुछ नक्षत्रों को मृदु नक्षत्र कहा जाता है, कुछ नक्षत्रों को उग्र नक्षत्र कहा जाता है। ऐसे करके बहुत सारी हमारे पास कैटेगरी होती है। उनमें से एक कैटेगरी होती है तीक्ष्ण नक्षत्र की। तीक्ष्ण या फेरोशियस जिसको आप कह सकते हैं। और ये तीक्ष्ण नक्षत्र जैसे चाकू की धार तेज हो जाती है तो उसके बाद अगर आप किसी चीज़ पर चलाएं तो वो बहुत आराम से स्विफ्टली और बड़े झटके से कट जाता है।
उसी प्रकार तीक्ष्ण नक्षत्र भी इस तरह का प्रभाव देने में सक्षम होते हैं जो एकदम स्लाइटली स्विफ्टली आपका काम कर देंगे। यदि इन नक्षत्रों में मंगल विराजित हो और फिर वो मांगलिक दोष बनाए या उसका संबंध सप्तम सप्तम भाव के स्वामी या कारक से हो जाए तो ये चिंता का विषय होता है। और यही मंगल अगर मृदु नक्षत्र में है और you know स्थिर नक्षत्र में है, वहां पर इस तरह की नकारात्मक प्रभाव नहीं देखे जाते या यूं कहूंगा कम देखे जाते। तो मेरा कहने का मतलब है नक्षत्रों की एक श्रेणी है जिस पर हमें फोकस करना चाहिए। मैं अभी कुछ एग्जाम्पल चार्ट से भी समझाऊंगा कि ये केवल मंगल मंगल और कुछ नक्षत्रों की कहानी नहीं है। इसमें हमें सप्तम भाव में कौन सा नक्षत्र है, सप्तम भाव का अधिपति कौन सा नक्षत्र है, उसको भी देखना होता है। है बहुत आसान। तो पहले समझते हैं तीक्ष्ण नक्षत्र कौन कौन से होते हैं। तीक्ष्ण नक्षत्र केवल चार होते हैं, केवल चार। एक उनमें से है आर्द्रा, जो mithun राशि में पड़ता है। यदि आपका मंगल mithun राशि में 6 डिग्री 40 मिनट से लेके 20 डिग्री के बीच में है तो वो मंगल आर्द्रा नक्षत्र में। इसी प्रकार एक नक्षत्र होता है आश्लेषा, जो कि karka राशि में पड़ता है, उसे भी तीक्ष्ण नक्षत्र कहते हैं। और वो पड़ता है karka राशि में अगर आपका मंगल 16 डिग्री 40 मिनट से ज्यादा है और 30 से कम है तो वो आश्लेषा में आए। इसके बाद ज्येष्ठा नक्षत्र, वो भी तीक्ष्ण कहलाता है। ये कहाँ पड़ता है? ये वृश्चिक राशि यानी मंगल की अपनी ही राशि में पड़ता है। अगेन 16 डिग्री 40 मिनट से 30 डिग्री के बीच में होता है। तो अगर कुंडली में लिखा है कि आपका मंगल वृश्चिक में है और उसकी डिग्री 16:40 से ज्यादा है तो फिर वो तीक्ष्ण नक्षत्र में आ गया है। इसके बाद आता है इसके साथ वाला नक्षत्र, इसे जुड़ा हुआ नक्षत्र मूल, उसे भी हम तीक्ष्ण नक्षत्र कहते हैं और वो धनु राशि में पड़ता है 0 डिग्री से 13 डिग्री 20 मिनट। तो mithun, वृश्चिक, धनु और karka, इन राशियों में अगर आपका मंगल है और उसकी डिग्री ये है जो मैंने अभी आपको बोला, तो फिर घबराने वाली बात है अगर वो मांगलिक योग बना रहा है तो। इतना ही नहीं, अगर इन्हीं नक्षत्रों में सप्तम अधिपति भी आ जाए मंगल के साथ साथ, तो स्थिति और गंभीर और नकारात्मक हो जाती है। ये तीक्ष्ण नक्षत्र क्यों इतने खास हैं, इसमें ऐसा है क्या जो आपको परेशानी दे सकता है? देखिए, ये नक्षत्र संबंध विच्छेद करने के लिए, तहस नहस करने के लिए, डिस्ट्रक्शन के लिए अच्छे माने गए। किसी चीज को खत्म करना हो और इमोशनली अपने आप को स्ट्रॉन्ग करके झटका देना हो, मतलब किसी को मना करना हो, तो उसके लिए इन नक्षत्रों को शुभ माना गया है। ऐसे ही एक लिस्ट और होती है जिसे जिन्हें उग्र नक्षत्र कहा जाता है, उनमें आते हैं भरणी आता है, पूर्वा भाद्रपदा आता है, पूर्वा आषाढ़ आता है, आपका मघा आता है और पूर्वा फाल्गुनी आता है। ये ये पांच नक्षत्र को भी हम अच्छा तो नहीं मानते हैं, लेकिन वहां पे इतनी परेशानी नहीं है जितना यहाँ पर है। वहां पे गुस्सा ज्यादा आएगा, तनाव हो सकता है अगर मांगलिक बन रहा है, उसका संबंध सप्तमेश से तो भी, लेकिन यहाँ पे तो चीजें टूटने के कगार पर आ जाती है अगर तीक्ष्ण नक्षत्र में मंगल बैठकर आपको मांगलिक बना रहा है। मैं फिर कहूंगा, सप्तमाधिपति का भी नक्षत्र जरूर इसमें देखना चाहिए। जैसे एक एग्जाम्पल चार्ट को मैं अभी जैसे आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, आ, ये उनतीस जून उन्नीस सौ इक्यानवे का है, दोपहर ग्यारह बज रात्रि ग्यारह बजकर सोलह मिनट, भुज गुजरात से है। आ, kumbha लग्न है और द्वादश भाव में शनि वक्री बैठा है चंद्रमा के साथ, rahu लाभ भाव में है, सूर्य kethu बुध बुद्धि भाव में बैठे हैं और रोग भाव में गुरु मंगल शुक्र विराजित है। ऐसी स्थिति में अगर हम चार्ट को रीड कर रहे हैं तो हमें पता है इस कुंडली में मंगल मांगलिक दोष नहीं बना रहा है, बिकॉज मंगल तो छठे भाव में है, छठे भाव में मंगल दोष नहीं लगता, लेकिन उसका संबंध शुक्र से आ रहा है इस कुंडली में, उसका संबंध चंद्रमा से सातवें भाव से आ रहा है और इस मंगल का नक्षत्र यहाँ पर आश्लेषा है जो कि एक तीक्ष्ण नक्षत्र है। तो थोड़ा परेशानी तो उसने यहाँ पर शो करी। अब हम चलते हैं सप्तम अधिपति के पास। सप्तम अधिपति इस कुंडली में बनता है सूर्य। सूर्य इस कुंडली में kethu और बुध के साथ पंचम भाव में विराजित है और वो आर्द्रा नक्षत्र में है, यानी वो भी तीक्ष्ण नक्षत्र में है। दोनों के तीक्ष्ण नक्षत्र में जाने के कारण इनका विवाह होने के दो महीने के भीतर ही आवेश के कारण, क्रोध के कारण टूट गया, रिश्ता लंबा नहीं चल पाया और फाइनली उन्होंने डाइवोर्स लेना पड़ा। तो इसके और भी कई कारण हो सकते हैं, दशा भी देखनी चाहिए कि क्यों हुआ, इतनी जल्दी क्यों हुआ, क्या क्या उसके कारण थे। लेकिन उनमें एक मुख्य कारण मंगल का तीक्ष्ण नक्षत्र में होकर शुक्र पर प्रभाव, चंद्रमा से सप्तम भाव पर प्रभाव, ये भी है, और सप्तमेश का इस नक्षत्र में जाना भी। एक और पत्रिका देखते हैं और इसको समझते हैं। इस पत्रिका को देखिए, ये पत्रिका है 25 जून उन्नीस सौ चौवन की और साढ़े बारह बजे का जन्म है, दोपहर के यमुनानगर हरियाणा। तो ये उन्नीस सौ चौवन के चार्ट को अगर आप देखते हैं तो नॉर्मली उन्नीस सौ पिचहत्तर, अस्सी, पिचासी के आसपास तलाक की जो दर थी, डाइवोर्स रेट, वो बहुत कम थी। बट एनीवे चार्ट देखते हैं, ये चार्ट क्या कहता है। ये कन्या लगन की पत्रिका है, दूसरे भाव में शनि वक्री है, चौथे में मंगल rahu वक्री है, सप्तम में चंद्रमा है और दसवें घर में बुध, kethu, सूर्य, गुरु और लाभ भाव में शुक्र बैठा है karka राशि।
अब इस पत्रिका में मंगल चौथे भाव में है। कन्या लगन की पत्रिका है जहां पर मंगल अष्टमेश और तृतीयेश बनता है। ऐसी स्थिति में मंगल वैसे ही कारक नहीं है और उसके बाद उसका संबंध seventh house से भी है, सेवंथ लॉर्ड से भी है और वो सो कॉल्ड मांगलिक योग भी बना रहा है। इस मंगल की डिग्री पे ध्यान दे तो ये मंगल मूल नक्षत्र में है, उन चार नक्षत्रों में से एक नक्षत्र में जिसको हमने तीक्ष्ण कहा था। और अगर हम सप्तम भाव में देखें तो सप्तम भाव में गुरु की राशि है और गुरु इस कुंडली में आर्द्रा नक्षत्र में है, यानी अगेन सप्तमाधिपति भी तीक्ष्ण नक्षत्र में है और मंगल जो यहाँ पर तीक्ष्णता उग्रता दिखाता है वो भी इसी तरह के नक्षत्र। यहाँ पर स्थिति डाइवोर्स तक पहुंची, रिश्ता बिल्कुल टूट गया, दो साल अलग अलग रहे। उसके बाद लड़के की माता की वजह से दोबारा बात आरंभ हुई और फिर दोबारा जो मेल जोल हुआ। तो परेशानी तो आई, दो साल का एक तरह से कह कह लीजिए वनवास भी आया, वियोग भी आया, लेकिन उसके बाद दोनों में दोबारा से समझौता हुआ और दोनों एक छत के नीचे रहने लगे। अब माता ने ही क्यों वो रोल प्ले किया, तो आप देखिए इस कुंडली में सप्तम अधिपति और चतुर्थ अधिपति एक ही ग्रह है, गुरु है, और वो गुरु मंगल पर भी देख, मंगल को भी देख रहा है, अपने घर को भी देख रहा है। इस कारणवश ये चीज यहाँ पर रुक गई। और अन्यथा इस कुंडली में आप चंद्रमा से भी देखें तो चंद्रमा से सप्तमेश बनता है बुध, वो भी मंगल के प्रभाव में था। तो स्थिति गंभीर होनी चाहिए थी, पर माता के प्रयासों की वजह से वो चीज यहाँ पर रुक गई दो साल के वियोग के बाद। इसी प्रकार एक और चार्ट देखते हैं जिसको समझते हैं कि कब ये मांगलिक नहीं होकर भी प्रॉब्लम दे सकता है। जैसे अभी ये आपके सामने कुंडली है, ये 23 जून 1976 की है, शाम पाँच बजकर पच्चीस मिनट, तमिलनाडु का चार्ट है, बतरा हल्ली करके। और अगर वृश्चिक लगन की कुंडली, इस कुंडली में आप ध्यान देंगे तो रोग भाव में चंद्र गुरु kethu, पत्नी के भाव में बुध, मृत्यु भाव में सूर्य और शुक्र, भाग्य स्थान में मंगल और शनि, और व्यय भाव में rahu विराजित है। अब इस स्थिति में अगर हम सप्तम सप्तमेश पे ध्यान दें तो सप्तम भाव का स्वामी अष्टम में और अष्टम भाव का स्वामी सप्तम में। अगेन राशि परिवर्तन है। आ, क्लासिकल बुक तो सप्तम अष्टम के राशि परिवर्तन को शुभ नहीं मानते हैं, और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो इसको दरिद्र योग भी कहा जाता है। परंतु राशि परिवर्तन वो भी मित्र ग्रहों के बीच और दोनों एक दूसरे को कहें मित्र होकर राशि परिवर्तन करें तो नॉर्मली इसे अच्छा लिया जाता है। अब इस पत्रिका में मंगल है आश्लेषा में। मंगल यहाँ पे कोई मांगलिक योग लगन कुंडली से नहीं बना रहा, केवल चंद्रमा से बना रहा है, और वो तो सभी की कुंडली में बनाता है, किसी की में शुक्र से बन जाता है, किसी में चंद्रमा से बन जाता है, तो यहाँ पे चंद्रमा से बन रहा है, लेकिन मंगल है आश्लेषा में। सप्तमाधिपति अष्टम में है, वो आर्द्रा में है, और वो सूर्य से प्रभावित भी है, जैसा कि आप कुंडली में देख रहे हैं।
इस पत्रिका में क्या हुआ, यहाँ पर भी सप्तमेश और मंगल दोनों का तीक्ष्ण नक्षत्र में जाना, मंगल का मांगलिक दोष नहीं बनाना, लेकिन लग्नेश का तीक्ष्ण नक्षत्र में बैठना। मैं दोबारा कहूंगा, कौन है मंगल यहाँ पर? मंगल यहाँ पर लग्नाधिपति है, जिसका स्वयं का भी सप्तम से गहरा संबंध होता है। वैवाहिक जीवन के लिए उस मंगल को देखा जाता है, लग्नेश को देखा जाता है। मैं यूं कहूंगा, लग्नेश का शनि के साथ बैठना, एक तीक्ष्ण नक्षत्र में बैठना व्यक्ति के अपने स्वभाव को उग्र और तीखा बना देता है। यहाँ पर मैरिड लाइफ चल रही है पर बहुत परेशानी से, और कई बार मीटिंग्स बैठती है, उसके बाद दोबारा साथ हो जाते हैं, लेकिन वियोग नहीं हुआ है। कंडीशन ये है कि अभी भी वो झटके के साथ गाड़ी चालू है। तो यहाँ पर ये देखने को मिला। इस इस चार्ट के साथ एक बात और मैं आपको बताता हूँ कि क्या मंगल का तीक्ष्ण नक्षत्र में जाना सदैव बुरा है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मंगल का तीक्ष्ण नक्षत्र में जाना बुरा नहीं है। मंगल का तीक्ष्ण नक्षत्र में जाके मांगलिक योग बनाना या आपके seventh house सेवंथ लॉर्ड को इन्फ्लुएंस करना, आपकी मैरिड लाइफ को इन्फ्लुएंस करना, वो बुरा है। तो अन्यथा तो इन नक्षत्रों में ऐसे ग्रह का बैठना जो खुद उग्र है और वो इसी प्रकार के नक्षत्रों में अगर बैठेगा तो वो ज्यादा फल देता है, ज्यादा फल देता है। अब अगर मंगल ज्यादा फल देगा तो क्या देगा? मंगल अगर ज्यादा फल देगा तो उग्रता देगा, बोल्डनेस देगा, एग्रेशन देगा, लीड करने की क्वालिटी देगा, एनर्जी लेवल हाई रखेगा और स्पोर्ट्स में मन लगेगा और रशन करेंगे चीज़ों के लेकर कि जल्दी करना है, ताबड़तोड़ काम करना है, वो उस तरह के ट्रेंड को ये बढ़ाएगा। वो ट्रेंड बढ़ना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन वो ट्रेंड यहाँ पर परेशानी देता है क्योंकि वो मैरिड लाइफ में ये चीज़ें नहीं चलती है। इसके बाद एक और चार्ट है, इसको आप देखिए और इसके बारे में आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको क्या लगता है इसके वैवाहिक जीवन पे क्यों बुरा असर आना चाहिए, अगर आना चाहिए तो, और अगर अच्छा आना चाहिए तो क्यों अच्छा आना चाहिए। आ, मैं आपके सामने इनकी बर्थ डिटेल है thirty first of July nineteen eighty seven, six zero five A M और बर्थ प्लेस है गेनशॉव जर्मनी का। आ, हो सकता है मेरी प्रोनाउंसिएशन अच्छी ना हो क्योंकि ये वर्ड मुझे आते नहीं जर्मन जर्मन लैंग्वेज के, बट आप इसको सर्च कर लेना, मिल जाएगा। तो आप ये देखिएगा, मैं अभी बता ही देता हूँ, मंगल इस कुंडली में मंगल आश्लेषा में है, मंगल मांगलिक योग बना रहा है, शनि यहाँ पर ज्येष्ठा में है, शनि यहाँ पर वृश्चिक राशि में वक्री बैठा है। अब आप बताइए कि आपको क्या लगता है इस पत्रिका में क्या संभावनाएं बन सकती है। I hope आपको ये वीडियो समझ में आया हो, पता लगा हो कि मांगलिक दोष देखते वक्त कुछ नक्षत्रों पर ध्यान देना बहुत जरूरी है। और यहाँ मैं एक बात फिर दोबारा रिपीट करूंगा, मघा, भरणी, उत्तरा, पूर्वा फाल्गुनी, पूर्वा भाद्रपदा, पूर्वा आषाढ़, इन नक्षत्रों को भी आप कम मत आंकिएगा, ठीक है। तलाक या संबंध विच्छेद तक ना जाए, लेकिन एग्रेशन, झगड़े, उसको वो भी इंडिकेट करते हैं। और आप लोगों से मैं चाहूंगा, आप में से जिन जिन की कुंडली में मंगल इन नक्षत्रों में है जिनके नाम मैंने बताए, चार वो पांच ये नौ नक्षत्रों की बात हमने की, वो अपने वैवाहिक जीवन के बारे में बताएं कि उनके वैवाहिक जीवन में क्या तनाव आया, और यदि आया तो प्लीज़ सबके साथ शेयर कीजिएगा कि क्या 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 रहा और कैसे आप उससे बाहर निकले। आ, मिलते हैं अगली बार किसी और विषय के साथ। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना मत भूलिएगा। आपके लाइक हमें प्रोत्साहित करते हैं हम और काम करें, अच्छा काम करें। ज्योतिष संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप पहली बार यहाँ पर आ रहे हैं तो। और इस चैनल पे लगभग साढ़े चार सौ के आसपास वीडियोस हैं जो ज्योतिष के इन्हीं तरह के विषयों से जुड़ी हुई है। ज़रूर उसका आनंद लीजिएगा और बताइएगा कैसे लगे। बाकी अपना ध्यान रखें, मिलते हैं अगली बार। जय श्री राम।
ग्रह वक्री क्यों होते हैं और उसका क्या फलित है, यदि इस बारे में जानकारी चाहते हैं तो ऊपर दिए गए इस वीडियो पर क्लिक करें और यदि हमारी लेटेस्ट वीडियो देखना चाहते हैं तो आप नीचे क्लिक कर सकते हैं।